चुनाव के राजनीतिक डलों में स्टार परकार्शारक बनाय जाते हैं कि functioning आए और पार्टी या उन बड़े नेताओं कि लोग पुरेता को खुना सके लेकिन इसब स्टार पर परकपार्शारक को लेकर लोगों में कोई दिल्चस्प भी नजरा इए कॉंग्रेस हो या बिजेपी दोनों ही पार्टी ने अपने अपनी स्टार परचारकों को चुनावी मेदान नोता रहा लेकिन न कॉंग्रेस का असर रहा ना ही बिजेपी की अपील कुछ काम में आई नमस्कार आप देख रहें दा नगरी नियूज में हूँ शेक्जवर दरसल राजिस्तान में दो चर्णों में चुनाव हुए 19 सप्रेल को पहले चरण के मद्दान हुए तो 26 सप्रेल को दूसरे चरण के मद्दान हुए इतिना ही नहीं देश में प्रधानमंद्री नरेन मोधी को सबसे लोगतृएनेता कहा जाता हैं, लेकिन इस बार नरेन मोधी की लोगतृइता भी कुछ खास कमाल नहीं दिखा सकी। एसा हम इतले कह रहे हैं क्योंकि मोधी राजस्तान के जिन शेत्रों में आकर गए, उनमें से सिर्फ एक में वोट प्रतिशत बढ़ा, बाकि सभी जगहा वोट प्रतिशत कमों है। राजस्तान में इस बार के लोगसभचुनाव में 61.60 प्रतिशत बोटिंग हुई है। जबकि 2019 के चुनाव में 66.34 प्रतिशत बोटिंग हुई थी। तो 2019 के मुकाबले इस बार 4.74 पिजडी बोटिंग कम हुई है। कॉंग्रिस की ओर से राहूल गांधी ने राजस्तान की दो लोग सबसीटों श्री गंगानगर के अनूपगड़ और जोधपूर के फालोदी में जनसबह की थी। श्री गंगानगर में 2019 के मुकाबले जहां 8.30 परतिशत मद्दान कम हुआ तो ही जोधपूर में इस बार जनसबह हुई। दोसमे करीब 6 परतिशत और जालोर में करीब 3.50 परतिशत कम मद्दान हुआ है। अलवर में प्रिंका ने कॉंग्रेस प्रतियाशी के समर्थन में रोड़ शो भी किया था जहां 2019 की मुकाबले करीब 6.50 परतिशत से कम मद्दान हुआ है। लोगों ने रा प्राजिस्तान में दोनों चन्नों को लेकर कुल 9 दोरे करके 10 लोग सभा सीटों को कवर किया इन 10 सीटों में से सिर्फ बाड मेर में मदान परतिशत 0.95 की सदी बढ़ा है इसके अलावा बाकिस्ता भी 9 सीटों पर मदान परतिशत 1 से लेकर 8.50 परतिशत तक कम हुआ है प्रिधान मंतिरी नरेन मोदी ने जेपुर ग्रामीन लोग सभशेतर में और पुटली में 2 अपरेल को 5 अपरेल को चूरू, 6 अपरेल को अजमेर के पुशकर, 11 अपरेल को करो ली, 12 अपरेल को बार मेर मेर में सभा करने के अलावा 12 अपरेल को दोसा में रोड शो भी किया था इसके अलावा प्रिधान मंतरी मोधी ने 21 अपरेल को जालोर और बासवाड़ा के अलावा तेस अपरेल और टोक सवाए मादुपूर में जनसबा ती के दोनों ही पार्टियां जादा से जादा सीट जीतने के दावे कर रही हैं लेकिन अब कौन सी पार्टी की जोली में कितनी सीट आएगी यह तो आने वाली चार जून ही बताएगी इसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहे दन अगरी में